स्वागत है आपका आज की हमारी वीडियो का टॉपिक होनी वाला है हाव टू मेक नीम ओय एड होग तो देखिए मेरे सामने नीम के पत्ते रखे हुए हैं नीम के पत्ते आपको कहीं से भी बहुत आजी से मिल जाएंगे चाहे पाड़क पारक वगयरा से और चाहे किसी सड़ लगे ही होते हैं तो उधर से हम ले आए है बहुत सारा नीम देखिए नीम का पेड कुद्रत की ऐसा बर्दान है जो कि हम इंसानों के लिए जितना फायदेमंद है उतना ही फायदेमंद हमारे बागभानी बेवी तो आज मैं बताने वाली हो किस तरीके से हम नीम और इंसे बना सकते हैं और बहुत एजी तरीके से ज्यादा कुछ चीजों की हमें जरुत नहीं है वही चीजे आपको मैं बताऊंगे जो हमारे घरों में आसानी से मिल जाती है और इस तरीके से हम इसका ज़्यादा फायदा ले सकते हैं और किस तरीके से इसे यूज करना है और कितनी वात्रा में यूज करना है आज का हमारा वीडियो इसी टॉपिक पर होने वाला है बहुत आसानी से बहुत इजी से आप बना लेंगे तो चलिए शू करती है किस तरीके से हम यह बनाना है इसे आईए चलिए नीमाहिल बनाने के लिए सबसे पहले हम पत्तियों को अच्छे से साफ कर लेंगे इस तरीकासे एक बगोरे में हमने पानी ले लिया है पत्तियों पे कोई ड़त होगी तो फोल क्लीन हो जाएगी विस तरीके से हम इसे अलग नहीं करना ही पधियों को स्ट्सें के साथ ही इसे हमें किसिना है उसके बाद में एक मिक्सी के जार में इसे सब को पीस ना है थोड़ा-थोड़ा करके आप पीस एंगे इसे मिक्सी ने इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे थोड़ी पानी की जो रहता है आप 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 हमारा नहीं के पत्ते पिसकर रैडी हो चुके है जो बात यी बज गए है इसे हम दोबारा पीस लेंगे या पिर इसका दूसर लीकविड फरिलाइजर बना लेंगे पानी के हमें इतनु के लिए इसलिए हम बात मे कड़ने जेखनेके लास 거지 आप अ हर में करना किया है एक बरतन ले लेंगे, उस बरतन में हम लेंगे मस्टरड ओई, सरसो का तेल, सरसो का तेल सभी के घरों में होता ही है, मैं आपको बही इंगेडियन्स बताऊंगे, बही चीजें बताऊंगे, जो हमारे घरों में आसानी से मिल जाती है, ना कि कोई और दूसरी, इसके बजाए आप नारियल का तेल भी ले सकते हैं या पर सरसो का तेल, दोनों में से जो भी चाहे आप यूज कर सकते हैं, एक कट्वरी भर कर हमने ले लिया है, इसना ही हमने ले लिया है यह पेश्ट, जब हमने नीम की पत्तियों से पीसा था, फिक है? और इन दोनों को हम कर देगे मिक दोनों बराबर बराबर ही है उसके बाद हमें इसको गरम करना है वो किस तरीके से करना है और कब तक करना है वो मैं आपको बताते हूं उसके बाद में हमी से करना है गरम इंडक्शन कर लिया है हमने ओन उसके बाद में हमी से अच्छे से बॉइल करेंगी और कब तक करेंगे वो भी मैं आपको step by step बताऊंगे इसको बराबर से हमें चलाते रहना है ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए नीचे से हमारे नीम के पत्तो का पेस्ट है जलना जाए अ झाल झाल प्राइब एंट शाइब प्रेग रावड़ जा प्रेव प्रेवा दिनल ठाइब टूर प्रेवास को प्रेव देजय सार इंट इस पेनी अज़ पह भी आप्रेवाश है पर उबालाने चाहिए इसे की अच्छे से पकलेगी अब देख रहे हैं आप देख रहे हैं पर उबालाना बंग हो चुका है और इसमें से बहुत अच्छी स्मेल आ रही है और आप देखिए चमच में उठाके देखेंगे तो जो नीम का पेस्ट और ऑईल दोनों मिक्स हो चुके हैं वह अलग अलग नहीं दिख रहे हैं अलग अलग दिख रहे थे तो इसका मतलब यह है हमारा ऑईल बनकर राड़ी हो गया है दस से पंद्रा मेट लगे हैं इसे उबाले में तैयार होनी में और यह नीम आइल बहुत अच्छा बनकर राड़ी हो गया है बहुत अच्छी स्मेल आ रही है तो समझ लीजिए आपका आईल बनकर राड़ी हो गया है और आए जह कर लेंगे थन्दा अंब को submerशा और फोर में रिख राड़ी हो गया है अब इसको हम striya अने बरतन लेंगे किसी अख़ों फ़िल्कुल डंडन नी हूआ है हल काा सगरत है इसमी मैं किसी बाटरी वगैरा में नी आई ने ररही हो काज की बॉटल में इसको रखना ज़्यादा सेफ होगा, यह लॉंग टाइम तक चलेगा कम से कम आप साल भर तक आराम से इसे स्टोर करकी रख सकते हैं इस टाइप की काज की शिशी हो तो उसमें आप आराम से इसे रख सकते हैं अब बात आजाती है इसको यूज किस तरीके से करना है अपने पेड़ पौदों के तो यूज करने का मेजरमेंट यह है अगर आपके प्लान पे बहुत ज़्यादा किड़े लगे होई है तो उस गोए में तो उस अमें लेने हैं इस टाइप से दो चमच भरके और अगर कम है रागुलर में आपको डालना है हफते में एक वाज़े से नी मॉयल का छिड़काफ कर देते हैं तो आपको एक चमच ही इनफ रहे रहा तो उसके बाद में करना क्या है इसको अच्छे से शेक कर लेना है तो देखिए किस टाइप का पानी बन चुका है उसको इस तरीके से करना है इंबालनीजी आपको एक एक अग्जामपल की तौर पे मैं बता रहे हो तो आपको अपने सभी पत्तों पे इस तरीके से श्फ्रे करना है आगे पीछे सब जगह से योकि जो कीड़े होते हैं प्लांट के पत्तों के पीछे बहुत जाद चिपकत लेकि उपर से तो हम वाश कर देते हैं पाने से लेकिन पीछे का एरिया घह जाता है और थोड़ा आप मिट्टी में भी स्प्रेय कर दो जिससे कि मिट्टी में जो भी केड़े वगएरा हो तो वह भट जाए तो यह थी मेरी पूरी जानकारी ने वाइल के उपर इस तरीके से इस्ते इस्तेमाल करना है आपको मेरी जानकारी की कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मुझे ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करिए क्योंकि हर वीडियो को बनाने में बहुत महानत लगती है काड़नी करते रहिए स्वस्त ये बनेवा